दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे जितने भी कर्मचारी पेंशन हो गए उनके लिए दोस्तों बड़े अपडेट निकल कर सामने आ रही है नए वेतन आयोग को लेकर। तो दोस्तों, कैसे बढ़ेगी आपकी सैलरी, तो वो हम आपको डिटेल से बताने जा रहे हैं। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाए। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार पिछले कुछ दिनों से जो मीडिया की तरफ से खबरें आ रही है कि जल्द ही केंद्रीय कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर बढ़ सकता है, लेकिन सूत्रों के मुताबिक साल 2022 में फिटमेंट फैक्टर में इजाफा नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम आपको बताते हैं इसका जो क्या रीजन रहा है। केंद्रीय कर्मचारी जो हमारे सरकारी कर्मचारियों को सातवां वेतन आयोग के तहत बढ़ी हुई सैलरी का फायदा मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसका अलावा जो लगातार महंगाई भत्ता में इजाफा हो रहा है, लेकिन केंद्र सरकार जल्द ही सरकारी कर्मचारी के सैलरी बढ़ाने का नया फार्मूला ला सकती है। जो भूतपूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली ने जुलाई 2016 में इसका इशारा भी दे दिया था कि संसद में एक ऐलान के दौरान उन्होंने कहा कि अब वेतन जो आयोग है उससे हटाकर कर्मचारियों के बारे में सोचना चाहिए। वित्त मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार कर्मचारियों के लिए अब नया वेतन आयोग नहीं आएगा। सरकार इस पर काम कर रही है और कर्मचारियों की सैलरी में जो परफॉर्मेंस के हिसाब से जो इजाफा है वो किया जाएगा, नहीं आएगा अगला वेतन आयोग। जी हाँ दोस्तों, तो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर सातवां वेतन आयोग के बाद अगला जो वेतन आयोग नहीं आएगा। जी बिजनेस के अनुसार दोस्तों हम आपको बताते हैं कि इसमें सरकार इस दिशा में काम कर रही है। अड़सठ लाख केंद्रीय कर्मचारी और बावन लाख पेंशन धारकों को एक ऐसी व्यवस्था बनाई जाएगी जिसमें 50 जो फीसदी से ज़्यादा डीए होने पर सैलरी ऑटोमेटिक वृद्धि हो जाएगी और इस व्यवस्था को ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम के नाम से भी जाना जाएगा। वहीं कर्मचारियों का नाम का मानना है कि मौजूदा महंगाई दर को देखते हुए वेतन वृद्धि साल 2016 से चली आ रही है। सिफारिशों के अनुसार गुजारा करना बड़ा मुश्किल होगा। हालांकि सरकार की तरफ से जो अंतिम फैसला आने पर इस मामले में प्रतीक्षा की करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो आपका फिटमेंट फैक्टर है उसको लेकर भी बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। दोस्त, जो आपका इंतजार था, क्या वो आपका इंतजार हो, पूरा होगा, तो वो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाते हैं। पिछले कुछ दिनों से खबरें आ रही हैं दोस्तों, जैसे कि बताया जा रहा है कि सरकार जो हमारी केंद्रीय सरकार है वो कर्मचारी का फिटमेंट फैक्टर बढ़ा सकते हैं, लेकिन सूत्रों के मुताबिक साल 2022 में फिटमेंट फैक्टर में इजाफा नहीं होगा। फिलहाल फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने के पक्ष में नहीं है। कोविड और महंगाई के कारण चलते हुए जो अतिरिक्त वित्तीय बोझ की स्थिति है वो गड़बड़ा रही है। सूत्रों के मुताबिक दोस्तों फिटमेंट फैक्टर पर भी फैसला तभी होगा जब सैलरी बढ़ाने का नया फार्मूला लाया जाएगा।
उससे पहले किसी भी तरह से जो कयास लगाना हो जाएगा वो बड़ा मुश्किल है। सरकार लगातार इस पर काम कर रही है कि ऐसा फार्मूला बनाए जिससे समय समय पर सैलरी में इजाफा होता रहे। जी हाँ दोस्तों, किन किन कर्मचारी को इसका फ़ायदा होगा वो भी हम आपको डिटेल से बताते हैं। वित्त मंत्रालय के एक आधिकारिक के मुताबिक अरुण जेटली चाहते हैं कि मध्य स्तर के कर्मचारियों के साथ साथ निम्न स्तर के कर्मचारी के वेतन वृद्धि होनी चाहिए, जो आधिकारिक के मुताबिक नए फार्मूले के बाद आय की जो ध्रुवीकरण के लंबे समय से चलने वाले जो रुझान और केंद्रीय सरकार के विभाग स्वीकृत मध्य स्तर को देखते हुए ऐसा लगता है व्यापक मध्य स्तरीय कर्मचारी के स्तर पर ज़्यादा वृद्धि नहीं दिखाई होगी, लेकिन निम्न स्तर के कर्मचारियों को इसका फ़ायदा दिख सकता है। कितना होगा आपको फ़ायदा वो भी दोस्तों हम आपको बताते हैं आपको कितना फ़ायदा होगा। दोस्तों हम बात करेंगे सबसे पहले तो जो लेवल वन से फाइव तक जो कर्मचारी है उनकी कम से कम इक्कीस हज़ार के बीच हो सकती है। नरेंद्र मोदी सरकार अगले जो वेतन आयोग के पक्ष में नहीं है। वेतन आयोग का जो ट्रेंड देखे तो हर साल जो आठ या दस साल के बीच इसे लागू किया गया, लेकिन इस बार बदलकर साल 2024 में नए फार्मूला लागू किया जा सकता है। सरकारी कर्मचारियों के वेतन में करीब तीन गुना होनी चाहिए और सेवन्थ पे कमीशन में सबसे कम वृद्धि हुई थी। दोस्तों आज की ये थी वीडियो, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलेंगे ऐसी बड़ी अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय जवान, जय किसान।